students of class second in math class today we will do page number 34 question question is arrange the following numbers in descending order descending order का meaning होता है जैसे पहले हम सबसे बड़ा नमबर लिखेंगे फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा और दन सबसे छोटा इसमें आप देखो 241 है 258 247 है 288 है 280 है तो सबसे बड़ा नमबर है 288 है हम 288 लिखेंगे then 280 फिर देखो यह 241 है यह 50 यह 247 है तो 250 आएगा then 247 then 241 next question आपका इसमें 878 846 837 850 822 यह सब तो 800 वाले है ना हम 800 का सबसे बड़े वाला नमबर देखते हैं तो 78 है 878 फिर हम लिखेंगे 850 then 846 then 837 and then 822 next है आपका 400 वाले यह सारे हैं तो इसमें 452, 60, 425, 470, 481 तो सबसे बड़ा नमबर कौन सा है 481 then 470 then 460 then 452 और फिर 425 इसमें देखो आप बेटा यह सारे 300 से रिलेटीड है ठीक है 387, 362, 376, 392, 390 तो पहले कौन सा है 92 सबसे बड़ा है 392 पहले लेकिंगे फिर इसमें कर लो हलका से टेक 390 then 387 then 376 और फिर 362 अब यहां है 729, 220, 780, 756, 940 अब यह नमबर्स जो है 100 वाले अलग लग है तो पहले सबसे आएगा 900 सबसे बड़ा होता है 940 फिर 700 वाले आएंगे तो 700 वाले 780 है 756 है 729 तो 780 आएगा फिर उसके बाद 756, 729 और फिर 220 नेक्स्ट कुश्चन हा आपका अरेंजा फॉलोइंग नमबर्स इन असेंडिंग ओडर असेंडिंग ओडर मींस पहले सबसे छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा और देन सबसे बड़ा अब यह देखो आपका यह 468 है 498 है 482 है 295 है और 300 है पहले मतले इन तीनों से आएगा नहीं सॉरी सबसे छोटा नमबर लिखना तो 295 हमारा सबसे छोटा जैन 300 अब हम इन तीनों में से चूज करेंगे कि सबसे छोटा कौन सा है 468 498 जा 482 468 फिर 482 498 यह तीन तो 500 वाले हैं दो जो हैं यह नमबर 400 वाले हैं तो हम पहले इन दोनों में से छोटा देखेंगे तो 435 आपका छोटा है फिर 497 अब हम 500 वाले तीनों में से देखेंगे पहले है 500 ओनली 500 को लिखो फिर 546 देन 587 अब इसमें 638 683 545 675 और 698 पहले आपका हैगा 545 अब 600 600 वाले सबसे छोटने 600 वाले सबसे छोटा लिको 630 फिर 675 और 683 और 698 इसमें आपके यह सारे 700 वाले तो 700 का सबसे छोटा नमबर देखिए यह आपका 730 और 740 और 760 और 785 और 791 नेक्स्ट कुशन आपका 800 804 846 835 और 745 सबसे छोटा हो गया 705 फिर 800 देन 804 फिर 835 और 846 अब हम करेंगे पेज नमबर 35 इसमें अवेकस हैं स्टूडेंट्स इसमें वन्स टेंड्स वाले बीड्स दिये होती हैं ठीक हैं इनको आपने काउंट करना होता हैं यह कितने वन्स हैं ध्री वन्स हैं वन्स टू टेंज हैं और यह हंडड्स के हैं वन्स टू ट्री टेंज हैं और यह करन दो इसमें लिखना हैं जैसे 1's के होगे 10's के कितने है 1 2 3 4 5 6 और 100 का कितना होगे 1 आपका नमबर बन गया 165 then 1 2 3 4 5 5 होगे 1's के 10's के 1 2 3 4 5 6 और 100 के 1 2 3 यह आपका अंसर आगया 365 next है आपका 1's के 1 2 3 4 5 और 10's के 1 2 3 4 100 के 1 2 3 4 चीक है आपका नमबर बन गया 445 next 1 2 3 4 1's के 4 होगे 1 2 3 4 5 6 7 7 10 के होगे और 1 और 2 274 then 1's के 1 2 3 4 5 10 का 1 और 100 के 1 2 3 4 5 यह आपका बन गया 550 students do your homework is do page number 34 and 35 in your book and notebook also thank you